Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitah Sode, so paper 1 preparation में आज हम research after tiered unit के sessions आपके लिए लेकर आ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले lecture में students हम देखींगे कि research क्या होता है और क्यों इसको use किया जाता है ये वीडियो बहुत जादा important है क्योंकि यहीं से आपके सारे concepts clear होंगे और easily आप आगे के topics को फिर समझपाओगे Paper 1 के best preparation के लिए complete course में लेकर आई हूँ, जहां पर आपको examination तक daily live lectures के साथ 100% syllabus cover करवाने की मैं guarantee देती हूँ साथ ही students topic wise practice MCQs and PYQs भी आपको मिलेंगे ताकि आपको पता चलता रहे कि जो topic आप पढ़ रहे हो उसमें से आज तक कैसे questions आई है and upcoming exam में कैसे questions पूछे जा सकती है Final revision के लिए mock test and 5000 plus MCQ question bank है जिसके बाहर से कुछ भी examination में कभी भी नहीं पूछा जा सकता बच्चों को notes बनाने में बहुत जादा समय लगता है लेकिन इस course में आप लोगों को हम PDF format में full syllabus notes देते हैं जो कि exam के लिए बहुत ही जादा important है and new batch में हमारा Monday से start होने वाला है examination तक आप लोगों के लिए ये course valid रहेगा content पर जाते ही आप देख सकते हो free videos है complete मेरा course है जिसमें आपको मेरे सभी lectures के PDFs मिल जाएंगे, test मिल जाएंगे and video lectures है जिसके अलावा ना आपको कोई extra mock test या ना extra कोई book खरीदने की जरूरत है तो ये बहुत important course है, exam oriented preparation में आपको मदद करेगा and paper 1 में आपको first attempt में 100 में से 80 plus score करने में भी यही course मदद कर सकता है तो आप सभी students given numbers पर contact करके इसको जरूर join कर लीजिए तो हमारा आज का topic है research methodology introduction तो research में introduction से हम शुरू करेंगे अब जैसे कि इसके नाम से ही आप लोगों को clear होना चाहिए कि research, search का मतलब होता है किसी चीज को ढूंडना research का मतलब होता है कि कोई चीज already हमारे पास है लेकिन हम फिर भी उसी चीज पे search कर रहे हैं उसी चीज को search कर रहे हैं तो बार-बार किसी particular topic पे बार-बार किसी चीज पे अगर हम लोग search करते हैं ठीके findings कुछ नहीं लेना चाहते हैं तो उस चीज को बोला जाता है research तो research क्या है यह careful and detailed study है इसके बारे में किसी भी specific problem के बारे में ठीके मान लीजिए हमारे पास एक problem है किसी भी कोई issue है हमें ठीके सो हम उस पे कोई solution को find out करते हैं लेकिन हमें क्या लगता है कि यह solution से हमें satisfaction नहीं हो रही है तो हम उसको research करेंगे यानि कि हम कोई दूसरा solution ढूनने की कोशिश करेंगे कि हो सकता है जो first हमारा result था जो first हमारी findings थी उसमें कुछ कमिया रह गई है तो इसलिए हम लोग फिर से उस चीज को search करते हैं that is called research ठीके तो पहली चीज आपने यह याद रपनी है कि यह एक careful and detailed study होती है किसी भी एक particular problem के बारे में so इसके अलावा इसमें बोला गया है कि research is a logical and systematic search so logical का मतलब है कि अगर हम किसी भी चीज को search करना चाहते हैं तो उसमें कुछ logics होते हैं ऐसा नहीं है कि कोई problem में फसे हैं और directly हम लोग उसका solution ढूनने लग जाए कुछ logics लगाने पड़ते हैं कुछ एक systematic way में हम लोगों को step by step जो है हर एक process को follow करना पड़ता है research में so research is a logical and systematic search for new and useful information on a particular topic next poll आ गया है it is an investigation of finding solution to scientific and social problems through objective and systematic analysis तो अब जैसे आप सभी को पता है कि अब यहाँ पे आप लोग PhD की तयारी कर रहे हो इधर हम लोगों को research करना compulsory होता है PhD में ठीक है तो हम किस पारे में research करते हैं कोई भी एक social problem, कोई भी scientific problem होनी चाहिए या फिर कोई एक issue है जो कि काफी time से सब लोग face कर रहे हैं उस particular field में तो हम लोग research में क्या करते हैं उस चीज़ का एक permanent solution ढूणने की कोशिश करते हैं ऐसा भी हो सकता है कि हमसे पहले काफी students ऐसे आए होंगे जिनोंने उस topic को पकड़ा होगा और उस पे research की होगी बट में भी ये हो सकता है कि उनकी research complete नहीं हुई होगी कोई न कोई issues अभी भी उस particular topic में रह रहे होगी तो उसी चीज़ को हम लोग बार-बार search करते हैं that is called research ठीक है? सुआई हो अब ये दो concepts आप लोगों की clear है next यहाँ पर बोला गया है the information might be collected from different sources सो जब हम research करते हैं तो जैसे मान लीज़े कि कोई social problem है कोई hunger से related problem पे हम लोग research कर रहे हैं ठीक है? सो अब data collect अगर हम लोगों को करना है information collect करनी है तो हम लोग different sources रे कर सकते हैं जैसे कि हम लोग internet के through भी data collect कर सकते हैं ठीक है? तो different sources से हम कर सकते हैं जैसे कि experience ठीक है? यह होता है कि अगर कोई ऐसी field है जिसमें मैं बोलती हूँ कि मेरा पुराना experience है मुझे पता है कि यह चीज़ कैसे काम करती है तो वो चीज़ भी हमें research में help करती है human beings जैसे मैं आप लोगों को बताया कि field में जाकर कि हम लोगों से बातचीत करते हैं उनके views जानते हैं books के through जो previously published books होती है journals होते हैं इन सब चीज़ों के through हम क्या कर सकते है data को collect कर सकते हैं अपने research के लिए next important point यहांप यह बोला गया है कि research can be lead to new contributions to existing knowledge यानि कि जैसे मैंने आप लोगों को बताया already उस चीज़ के बारे में हम लोगों के पास information है उस चीज़ का knowledge है लेकिन उसमें new contribution क्या आया है that is called research अब जैसे माल लीजे हम लोगों ने देखना है कि इंडिया की population कितनी है तो यह data हम लोगों के पास already है कि 2020 में इंडिया की population इतनी थी COVID-19 की वज़े से इतने लोगों की मौत हो गई है लेकिन अगर हमें इस चीज़ को बोलेंगे हम existing knowledge तो इसमें new contribution क्या होगा कि अभी कितने लोगों की मौत हो गई थी और नए कितने जनम हुए है वो सब चीज़े research आती है ये नया contribution होता है ठीके पेपर वन में आप सब को help करने के लिए एक free telegram group में लेकर आई हूँ जिसमें आप सब भी अपने सारे doubts मेरे साथ share कर सकते हैं इसके अलावा पेपर वन की important concepts PYQs की PDFs भी में regular basis भी आपके साथ यहाँ पर discuss करती रहोंगी अंकीता सूथ paper one net set preparation नाम से आपको telegram पर ये channel सर्च करना है और जिलनी से इसको join कर लेना है अपनी best preparation के लिए इधर एक process बताया गया है research का ठीके तो यहाँ पर पहले step में बोला गया है start thinking of a problem तो अब सबसे पहले हम लोगों को पता होना चाहिए कि हम लोग किस बारे में research करना चाहते हैं एक problem हमारे दिमाग में होनी चाहिए अब जैसे आप लोग मालीजी social work में PhD करते हो ठीक है या फिर computer science में PhD करते हो तो आप लोगों कोई सामने पहले ही सबसे पहले कोई problem होनी चाहिए उसके बाद problem के थूँ आप क्या करोगे populate करोगे questions we need answer to ठीक है उसके बाद उस problem में आप देखोगे कि यह यह problems हैं यह यह हमारे दिमाग में questions raise हुए हैं तो इनका solution हम किस तरह से निकाल सकते हैं तो इस तरह से आप लोग इस वारे में सोचना शुरू करोगे ठीक है तीसरे step में क्या होता है write the research hypothesis hypothesis का मतलब होता है अनुमान लगाना guess करना ठीक है तो उसके बाद हम क्या करते हैं research में अनुमान लगाना शुरू कर देते हैं कि यह यह points हो सकते हैं हम इस चीज में इस तरह से data collect करेंगे इसका यह solution इस तरह से find कर सकते हैं यह आता है research का third step next आता है state of goals for the research कि इस level पे अगर हमारा एक goal अचीव हो जाता है तो उसके बाद हमारा next goal क्या होगा that is very important ठीक है तो state of goals आप लोगों को research में पता होनी चाहिए next आता है हमारे पास create research objectives so research का हमारा क्या main मुद्दा है क्यों हम research कर रहे हैं तो कहां से हमने हमारे दिमाग में कोई problem आई या कोई problem हमने face की और किस तरह से हम उसको complete करने के लिए पूरी planning कर रहे हैं यह पूरा process जो है वो research के अंदर आता है ठीक है so next बात करते हैं यहां पर कुछ और information दी गई है कि research exactly होता क्या है तो exam में आप लोगों को इसी चीज़ से related questions पूछे जाते हैं कि research क्या होता है so उनी questions को थोड़ा सा गुमा के पूछा जाएगा लेकिन बातें सिरफ यही होंगी definition सिरफ यही होंगी जो मैं आप लोगों को आज इस पूरी वीडियो में बताने वाली हूँ ठीक है so पहला बोला गया है कि research एक method होता है searching for fact in any branch of knowledge ठीक है किसी भी field में हम लोग क्या कर सकते हैं fact को find out कर सकते हैं उससे related data को collect कर सकते हैं ठीक है next आता है हमारे पास it represents an attitude of inquiry ठीक है यानि कि हमारे में एक attitude होना चाहिए कि हम inquiry कर रहे हैं किस topic पे कर रहे हैं किस तरह से हम लोग चीजों को manage करेंगे ये एक attitude होना चाहिए कि हम लोग field में जाकर के भी data को collect कर सकते हैं ठीक है अगर ये attitude आप लोगों में नहीं होगा यानि कि previous क्या facts थे क्या findings थी उन सब चीजों को elicit करना है उन सब चीजों को भी हमें मद्दे नजर रखना है ऐसा नहीं करना है कि findings पहले हो चुकी हैं ये बिकार हैं हम इनको नहीं देखेंगे और हम अपने level पे काम करेंगे ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए ठीक है तो हमेशा previous facts previous figures को ध्यान में रखके हम लोगों ने अपनी findings शुरू करनी है नेक्स बोला गया है a systematic and scholarly application of the scientific method तो ये scientific, social कोई भी method हो सकता है और ये point आपने याद रखना है कि research एक systematic process है यानि कि एक system के साथ हम काम करते है वो system क्या होता है कैसे उसको हम follow करते है ये सब चीजें भी हम लोग आगे आने वाले video lecture series में ज़रूर discuss करेंगे ठीक है next day ये एक state of mind है that means it requires the involvement of entire mind यानि कि पूरे mind में हमें अपने mind को active रखना पड़ेगा पूरी research के थ्रू कि ऐसा ना हो कि हमारा कोई point miss हो जाए कभी हमें कोई idea आता है कब हम इस idea को implement करेंगे ऐसा ना हो कि कोई idea हमें आ जाया तीन दिन बाद हम इसको implement करने की सोचते हैं लेकिन तीन दिन में हम भूल जाते हैं कि वो idea क्या था तो इसलिए यहाँ पर बोला गया है कि it is a state of mind next बोला गया है it requirement of knowledge is continuous process in human life ठीक है तो एक continuous process है कि हम लोग knowledge जो है generate करते रहते हैं research is never ending and ever enlarging systematic process तो यह है research की कुछ basic introduction so meaning कि अगर हम लोग बात करें research में तो यहाँ पर बोला गया है again कि एक systematic process है and यह एक organized process है systematic यही है कि एक set of procedure है एक set of process है जिसको हमें follow करना ही है एक systematic जैसे हम बोलते हैं कि कोई भी काम एक systematic way में करो तो हमें अच्छे results मिलते हैं वही चीज यहाँ पर बोली गई है एक नया point यहाँ पर यह है कि it is an attempt to pursue truth through the methods of study यानि कि हम लोग कैसे study करते हैं previous findings को भी study करेंगे और हम सच ढूणने की कोशिश करेंगे अपने observation के तो हम सच ढूणने की कोशिश करेंगे ठीक है उसके बाद हम compare करेंगे previous findings को अपनी findings के साथ या फिर हम compare करेंगे जैसे मैंने आप लोगों को hunger से related crisis की बात की तो हम compare करेंगे कि different different states में या different different cities में इसका क्या impact रहता है और कौन से time पे ये लोग किस तरह का जो है issues face करते हैं तो ये comparison और experiment जो है ये बहुत important है ठीक है जितना भी आप लोगों को observation है या previous experience है वो आप लोगों को हमेशा research में use करना ही चाहिए next बाती है final जो हमारी official definitions होती है research की and exam में मैं आप लोगों को बता दूँ कि as it is definitions भी लिखी होती हैं कई बात तो आप लोग इन चीज़ों को अच्छे से देख लीजेगा and अगर आप लोग हमारा paid course join करते हो तो आप लोगों को पूरा हम लोग PDF format में ये चीज़ें provide कराएंगे so that आप लोग अच्छे से time लगाकर के इन चीज़ों को पढ़ सको and समझ सको so research मैंने बताया कि systematized effort होता है to gain new knowledge research comprises defining and redefining of a problem याने कि अगर कोई problem हम लोगों ने face की है तो पहले हम क्या करेंगे उस problem को define कर देंगे ठीक है अगर उस problem को पहले किसी और ने face किया है and already उस चीज़ पर research हो चुकी है तो हम उस चीज़ को क्या करेंगे redefine करेंगे यानि कि हमने उसके बारे में क्या सोचा क्या समझा उस चीज़ को हम define करेंगे ठीक है इसके अलावा हम formulate करते हैं hypothesis को और suggested solutions ठीक है तो इसमें हम लोग evaluate करते हैं data को collect करते हैं organize करते हैं so यहाँ पर organization is very important next definition यहाँ पर बताई गई है कि research as the manipulation of things concepts or symbols for the purpose of generalization to extend correct or verify knowledge whether that knowledge aids in construction of theory or in the practice of an art ठीक है जो भी knowledge हमने collect किया तो उस knowledge को कहाँ पर हम लोग use करेंगे किस तरह से use करेंगे वो सब चीजेस में हम manipulate करते हैं ठीक है यह है research की कुछ basic definitions so यह जो features है इसको मैंने यहाँ पर इसलिए add किया है क्योंकि अभी तक हमने जितनी भी चीजें पढ़ी है ठीक है अभी previous 3-4 slides में हमने जितनी भी चीजें पढ़ी है उन सब चीजों को आप लोग features में भी count कर सकते हो ठीक है so systematic we have already discussed so logical का मतलब होता है हर एक logic हमें use करना है ठीक है logic का मतलब होता है कि एक problem है इसका एक solution हम लोगों को मिला तो इसको हम यह देखेंगे कि अगर हम यह solution apply करते हैं तो क्या इसका positive impact पड़ेगा and क्या इसका negative impact पड़ेगा तो हर एक logic लगा करके हम लोगों को real life चीजों को relate करके यहाँ पे काम करन होता है ठीक है अब बात करते हैं empirical की empirical का मतलब होता है it should be based on observation एक important concept है students यह कि जब भी हम लोग बोलते हैं कि हम अपनी observation और अपने experience के साथ कुछ चीज को use करते हैं ठीक है तो वो होती है empirical से related exam में किसी भी question में observation और आप लोगों को experience term नजर आए and option में empirical होगा तो आप लोग उसी को select कीजेगा बिना सोचे समझे ठीक है जैसे कि existing theory है उसी को अगर हम लोग follow करते हैं तो वो empirical के अंदर आता है ठीक है and इसमें बोला गया है unbiased unbiased का मतलब होता है कि अगर जो हमारे research की हमने findings ली है तो as it is findings को ही हमें अपने report में लिखना होगा इसमें हम कोई भी biasness use नहीं कर सकते and should not be based on judgments यह नहीं सोचना है कि हम इसमें अपनी तरफ से थोड़ी बहुत चीज़ें add कर देते हैं research में यह कभी भी नहीं होना चाहिए क्योंकि आप लोग तो अपनी तरफ से थोड़ी सी इसमें होश्यारी कर दोगे कि हमने अपनी तरफ से कोई data add कर दिया ले यहां बे बात की गई है qualitative and quantitative research की यह बहुत important and बड़ा topic है इसको हम लोग detail में discuss करेंगे अभी के लिए इस चीज़ को हम skip करते हैं right significance है कि क्यों इसको use करते है latest information अगर हमें किसी topic पे collect करनी है ठीक है expand करना है अपने knowledge को research builds your credibility and new ideas को अगर हम लोग introduce करना चाहते हैं किसी एक topic पे लेकर के किसी एक problem को लेकर के तो उस चीज़ के लिए research का significance important होता है ठीक है अब आता है next topic that is most important that is characteristics of good research so research की characteristics में पहला अगर हम लोग बात करें यहां पर सभी नाम है आप लोग इनको सिरफ याद रख लीजिए exam में कई बार options में आता है तो आप लोग सिरफ देख लोगे तो easily answer कर सकते हो ठीक है पहला था empirical, empirical में आप लोगों को बताया कि real world experiments, observation या हमारी जो भी experiences होते हैं past experiences उन सब चीज़ों से related होता है ठीक है इसी निए research जो है वो empirical होनी चाहिए इसमें हम लोग theory building, mathematical and logical reasoning से related काम करते हैं ठीक है आप लोगों को बता दिया कि logical logics हमने use करने हैं एक solution मिल गया है इसका positive impact क्या होगा इसका negative impact क्या होगा ठीक है यानि कि जो logical होता है यह हमेशा decision making से related चीज होती है जहां पे भी term decision making नजर आए logical research को आप लोग correct answer select कर सकते हो ठीक है इसमें हम लोग logics लगा के data को collect कर सकते हैं so that हम लोग क्या करें new questions को अपने new solutions को ढूंड सकते हैं ठीक है next आता है cyclical so cyclical process है यह continuous cycle होता है यानि कि research में हमने पहले पहला phase किया दूसरा किया तीसरा किया चौथा किया और पांचवा किया ठीक है तो यह process पूरा इसी flow में काम करेगा एक solution मिलेगा दूसरा problem आ जाएगा दूसरा problem solve होगा तीसरा problem आ जाएगा तो यह cyclic process होता है ठीक है so इसमें क्या होता है it starts with problem and end with another problem मैं आप लोगों को बताया कि एक problem से शुरू होंगे उसका solution मिलेगा तब को दूसरा problem आप लोगों के सामने आ जाएगा ठीक है next आता है हमारे पास जैसे cyclic के stages होते है different different ठीक है उनको भी हम detail में discuss करेंगे next आता है analytical कि किस तरह से हम लोग analyze करेंगे कि क्या हमारा data अभी है क्या आने वाला data है ठीक है किस तरह से हम लोग उसको solution उस चीज़ का provide कराते है next आता है critical research so critical thinking यानि कि जो हमारा core academic skill होती है under graduation पर या फिर post graduation time पर जो हम लोगों के दिमाग में basic questions आते हैं उन सब चीज़ों को भी हमने याद करना है कि यह question उस time पर भी था and यह question यहां पर किस तरह से हम हमारे सामने आया है and कैसे हम इस चीज़ को find out करेंगे so critical research is a loosely defined genre of social inquiry whose central theme involves the problemization of the knowledge next आता है methodological so this procedure इस procedure में क्या होता है it is the way in which the researcher arrange, develop, जहां पर भी आप लोगों को term मिलती है na arrange, develop, modify any technique ठीक है तो वो previous result पर भी हो सकती है या अपने अभी findings पर भी हो सकती है वो सब आता है methodological के अंदर ठीक है so यह भी systematic method होता है next आता है replicable so replicable का मतलब होता है कि replicable keeps researchers honest and can give readers confidence in research इसके अलावा researchers are agreeing to replicate जो की बहुत important concept होता है ठीक है next आता है feasible so feasible research questions can be answered the feasibility of research questions focus on objective aspects of the immediate empirical and clinical environment and last आता है हमारे पास ethical so ethical जो होता है बहुत important होता है इसमें number of reasons आते है एक ही question की बहुत सारे reasons हमारे पास है अब हमें यह देखना है कि हम लोग किस तरह से और कौन से reason को attempt करेंगे इसमें data gathering होता है voluntary participation होती है ethics के through ठीक है ethics का हिंदी में मतलब होता है नैतिक ठीक है जो नैतिकता होती है ना basic नैतिकता है वो आती है यहाँ पे जिसलिकि reporting plagiarism नहीं होना चाहिए plagiarism का मतलब क्या होता है plagiarism का मतलब होता है duplicacy नहीं होनी चाहिए तो यह research ethics एक separate topic है यानि कि कौन-कौन से नैतिकता है है कौन-कौन से basic rules है जो कि research में हमें ध्यान में रखने चाहिए next आता है relevant so relevant होना चाहिए यानि कि जिस topic पे हम लोग research करना हमने start किया है हम लोग अपने topic से भठके ना हमेशे उस particular point को ध्यान में रखें तो यह है research के कुछ important characteristics तो students आज के लिए सिरफ इतना ही I hope यह पूरा concept आप लोगों को बिल्कुल clear है and इसके लावा अगर आप लोगों को कोई doubt है किसी और topic को जादा detail में जानना चाहते हो तो आप लोग comment करके हमें बता सकते हो हमारी team definitely आपकी help करेगी so thank you so much for watching this video and all the best